साहेब, आत्मज्ञान क्या है? लोग पूछते हैं कि साहब आत्मज्ञान क्या है, आत्मज्ञान कैसे मिले? आत्मज्ञान वो अपने आप का ज्ञान है। जो पूछने वाला है वही आत्मा है और उसी का ज्ञान होना ये आत्मज्ञान है। तब लोग कहते हैं कि साहब मैं हूँ, मुझे अपने आप का ज्ञान हो जाए तो इससे कैसे शांति मिलेगी? आत्मज्ञान के बहुत व्यापक अर्थ हैं और जब पूरी तरह से उसको हम समझेंगे तब आत्मज्ञान की पूर्णता होगी। तो पहली बात है कि ये जानना कि मैं शरीर से भिन्न अविनाशी आत्मा हूँ, ये आत्मज्ञान का प्रथम रूप है। मैं शरीर नहीं हूँ, शरीर से अलग अविनाशी आत्मा हूँ। शरीर निरंतर क्षीण हो रहा, बूढ़ा हो रहा, जीर्ण हो रहा और बचपना से जवान, प्रौढ़ता और बुढ़ापे की ओर जा रहा है और आए दिन जब कभी रोग, व्याधि, कमजोरी आदि आते ही रहते हैं। तो ये मैं थोड़े हूँ, ये शरीर है, मैं इससे अलग। जो मैं हूँ वो एक रस नित्य सब समय एक समान रहता हूँ और वो शरीर के अंदर ही वो आत्मा है। तो एक बात ये है कि मैं शरीर से अलग अविनाशी आत्मा हूँ, ये जानना आत्मज्ञान है। लेकिन यह भी अभी पूर्ण नहीं हुआ। आत्मा को जान लिए, लेकिन अब जैसे तैसे जीवन जी रहे हैं तो यह आत्मज्ञान थोड़े हुआ। आत्मा को जानना, शरीर को जानना, ये एक बात हुई। इसके पश्चात फिर आत्मा की रहनी, आत्मा के ऐश्वर्य को जानना चाहिए। अब वो क्या है आत्मा का ऐश्वर्य? आत्मा का ऐश्वर्य है दया, क्षमा, करुणा, प्रेम, सहनशीलता, धैर्य, विनम्रता, त्याग, अनासक्ति। जब हम इन समस्त चीज़ों को, इन सद्गुणों को, इन विचारों को अच्छी तरह से समझेंगे और फिर पालन करेंगे, हम दयावान जब तक बनेंगे नहीं तब तक आत्मा के रहस्य को जानेंगे नहीं। क्योंकि मेरे अंदर आत्मा है, दूसरों के अंदर आत्मा है, दूसरे प्राणियों के अंदर। अब हम मारते काटते हैं, अब हम बड़े आत्म के बारे में जानने वाले भी बने हैं, तो ये आत्मज्ञान थोड़े हुआ।
दूसरों पर दर्द होता है, कष्ट होता है तो उनको कष्ट ना दिया जाए, दया किया जाए, ये आत्मज्ञान है। प्रेम किया जाए दूसरों से, कटु ना कहा जाए, किसी को असुविधा ना दिया जाए, तकलीफ ना दिया जाए, प्रेम भाव रखें, ये भी आत्मज्ञान है। बिना आत्मज्ञान के अगले व्यक्ति का सम्मान नहीं कर पाएंगे, हम सहनशील नहीं हो पाएंगे, धैर्य नहीं रख पाएंगे, क्योंकि जब अपने महत्व को समझेंगे, अपनी शांति के मूल्य को समझेंगे, तभी तो धैर्य रख पाएंगे, नहीं तो झगड़ जाएंगे, लड़ जाएंगे। बिना आत्मज्ञान के अनासक्त नहीं हो पाएंगे, जहाँ कहीं भी आसक्ति बनाते रहेंगे। और कोई आसक्त हो खाने में, पीने में, देखने सुनने में, प्राणी पदार्थों, नर नारियों में आसक्त रहे और अपने बाल बच्चों में आसक्त रात दिन डूबा रहे मोह में, और फिर कहे मैं आत्मज्ञानी हूँ, आत्मज्ञान कहाँ है? आत्मज्ञान होने के बाद वो सम्यक दृष्टि वाला हो जाता है, सब तरफ सबसे प्रेम, सबके साथ सुंदर बर्ताव करता है, सबके प्रति दया क्षमा करुणा का भाव रखता है और स्वयं अपने आप में संतुष्ट रहता है, प्रसन्न रहता है। तो ये आत्मा का ऐश्वर्य है, सद्गुण। इन सद्गुणों की रहनी को अपना करके खूब प्रसन्न रहना, अनासक्त न बने रहना और कहीं लोभ लालच न करना और गुरु ज्ञान में अपने आप को लगाए रखना, आत्मज्ञान का यह भी रूप है। बिना गुरु के आत्मज्ञान होगा भी नहीं। मेरी ही चीज है, लेकिन उसे कोई बताने वाला चाहिए। मेरे पास सामने कोई चीज़ रखी हो तो मैं देख लूँ, कोई ना बतावे तो भी मैं उसको जान जाऊँगा कि ये ऐसा है, इसका ये लाभ है, इससे ये हानि है। लेकिन मैं जो खुद हूँ ये चीज़ से अलग है, स्वतः। इसे ही अपरोक्ष कहते हैं। तो ये स्वतः होने से मुझे समझ में नहीं आएगा, कोई बताने वाला चाहिए जो इसके बारे में समझदार हो, बोधवान हो, ज्ञानवान हो, वो हैं गुरु और संत। इसलिए गुरु संतों के प्रति भक्ति भाव हो। जब भक्ति भाव रखेंगे तब आत्मज्ञान और मजबूत बनेगा। तो इन सारी चीज़ों को समझ करके आत्मा के रहस्य को जानना, आत्मा के गरिमा को जानना, आत्मा की असंगता, नित्यता, एक रस्ता, अविनाशीपन को जानना, और फिर आत्मा जिससे संपन्न होता है, प्रकट होता है, उन सद्गुणों को जानना, और फिर उन सद्गुणों की रहनी को अपनाना, और फिर उस रहनी को बरकरार रखने के लिए गुरु संतों के प्रति भक्ति भाव रखना, श्रद्धा रखना, ये सब आत्मज्ञान का स्वरूप है और इन सब बातों को हमें पालन करना चाहिए और सरल विनम्र होकर के जीवन का व्यवहार करें और साधना करें। मन इंद्रियों को स्वस्थ रख करके आत्मकल्याण और मुक्ति पथ पर चलते हुए इस जीवन को सफल बनाना चाहिए। यही जीवन का हमारे उद्देश्य है और ऐसे ही पथ पर चल करके मानव जीवन सुखी तथा संतुष्ट होता है। तो अपनी बातें थोड़ी सी मैंने ये कहा कि आत्मज्ञान क्या है और आत्मज्ञान का पूर्ण लाभ कैसे मिलता है। तो इन समस्त बिंदुओं पर जब मनन चिंतन किया जाता है तब उसका भरपूर लाभ मिलता है। बस बोलिए सदगुरुदेव की जय।
मिले गुरु ज्ञान हो मेरो भाग जगी है। भाग जगे मेरो भाग जगे है। शरण मिले गुरु ज्ञान हो मेरो भाग जगी है। सही।